नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, आज हम आपके लिए एक वीडियो प्रोवाइड कराने वाले हैं जिसमें आपको हम बताएंगे जो सीटेट का जो फॉर्म है 2024 का, उसे आप किस तरीके से भरोगे और स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो मैं आपको पहले ही इस चीज़ को बता दूं कि ये देखिए वीडियो आपका लंबा होगा, लंबा बेशक होगा, परंतु आपको यहाँ पे ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो आपको कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलने वाली है। ठीक है, तो आपको हर एक चीज़ को आपको डिटेल में बताऊंगा ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो और कोई भी आपको दिक्कत ना हो। आप अगर चाहें तो इस वीडियो को, इसकी जो स्पीड है वीडियो की, इसको आप बढ़ा लीजिएगा, आप इसको टू एक्स पे कर लीजिएगा, आप इसको वन पॉइंट फाइव एक्स पे कर लीजिएगा, ताकि आपका समय भी बच सके और आप इस वीडियो को सही से देख भी सकें। देखिए, अगर आप जल्दी जल्दी करेंगे तो आप कुछ चीज़ को मिस कर देंगे और मिस करने के बाद आपका एक बार गलती हुआ तो आप फिर ज़िंदगी भर इससे पछताने के अलावा आपके पास कुछ भी नहीं रहेगा। ठीक है, तो आपको फॉर्म बहुत ही सावधानी से भरना है और हर एक चीज़ को सही से समझ समझ के भरना है। ऐसे ही आपको जल्दी जल्दी में नहीं भरना है। देखिए, आप मान लीजिए कि आप जल्दी जल्दी में फॉर्म भर देते हो, गलत चीज़ भर जाती हैं आपके, उसके बाद आप यहाँ पे टेस्ट भी क्वालिफाई कर लेते हो, आपका मार्कशीट भी आ जाता है। उसके बाद जब जब आप शिक्षक भर्ती में जाओगे, वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होगा तो आपको वहाँ पे बहुत सारा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा और वहाँ से आपको निकाला भी जा सकता है। तो आप सोचिए, लंबा सोचिए, तभी आप समझ सकते हैं इसकी गंभीरता को कि आपको हर एक स्टेप को सही से किस तरीके से भरना है। फॉर्म भरने की आपको लाखों वीडियो मिल जाएंगी, यूट्यूब पे जाकर के आप देखेंगे तो बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, परंतु वहाँ पे जो हर एक ऑप्शन को किसी ने सही तरीके से वेरीफाई नहीं किया हुआ है। ठीक है, बहुत सारी यहाँ पे मिस्टेक्स भी हमको भी देखने के लिए मिली, हमने भी देखा है। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को जो चैनल वाले होते हैं वो सही तरीके से प्रस्तुत नहीं करते हैं। तो मैं यहाँ पे पूरा प्रयास करूंगा, चाहे वीडियो कितना भी लंबा हो मुझे उससे मतलब नहीं है, इसके मैं छोटे छोटे पार्ट भी काट के डाल दूंगा ताकि आप जा करके उनको और अच्छे से देख पाओगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ऐसे ही अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं, ऐसे ही जानकारी आपको इस चैनल से मिलती रहती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो देख सकते हैं आप साथियों, आपको सबसे पहला स्टेप क्या है कि आपको अपने मोबाइल में या आप मान लीजिए लैपटॉप पर हैं तो आप लैपटॉप में गूगल क्रोम खोल लीजिए। और गूगल क्रोम खोलने के बाद यहाँ पर आप क्या करेंगे, ये जो सर्च बॉक्स आपको दिख रहा है, इसी सर्च बॉक्स में आपको सर्च कर देना है। केवल आप सीटेट डाल दीजिए और सीटेट डालकर ही आप इसे सर्च कर दीजिए। तो देखिए, मैं सीटेट डाला हुआ था इसलिए मैं सीटेट पे क्लिक कर दूंगा, आप ऐसे मैनुअली डाल लीजिएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको जो पहली ही साइट दिख रही है इसी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसकी जो मेन वेबसाइट है वो आपके सामने खुलकर आ जाएगी। तो आप देख सकते हो जो इसकी मेन वेबसाइट है उसका ये पेज होम पेज है। और इस होम पेज पर अगर आप ऊपर की साइड पे इसे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे सब चीज़ देखने के लिए मिलेगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है अप्लाई फॉर ctet जनवरी 2023। इसी तरीके से इसके जो आते रहेंगे, यहाँ पे calculation sheet of O M R sheet ये पहले का है, सीटेट अप्लाई 2024 है। तो आप यहाँ से जाकर के इस पर क्लिक करके अप्लाई करने पे पहुँच सकते हो। यहाँ पे अगर आपको नोटिस पढ़ने हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये नोटिस पढ़ सकते हो जो आपके नोटिस आए हुए थे फॉर्म भरने से। यहाँ पे आप बुलेटिन देख सकते हो किस तरीके से आपको इस फॉर्म में हर चीज़ को सही से भरना है, सब कुछ यहाँ पे देख सकते हो। इसी तरीके से आप देखेंगे जाकर के तो आप यहाँ पे जो अप्लाई करना चाह रहे हो तो आप यहाँ से डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे नीचे आओगे तो यहाँ पे एक, यहाँ पे देखिए आपको एक साइट दिख जाएगी, यहाँ पे देख सकते हो ये आपका लिखा हुआ है अप्लाई फॉर ctet जनवरी 2024। तो आप यहाँ पे सीधा कैल यहाँ पे आप अप्लाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका होम पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है तो देखिए साथियों, अगर आपने पहले से यहाँ पे मान लीजिए कि ये 2024 के लिए है, तो आपने अगर पहले 2023 में आपने सीटेट दिया था तो आप उसका रजिस्ट्रेशन नंबर रोल नंबर डाल के कुछ करना चाहो तो कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। आपको नया ही यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर लेना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है न्यू रजिस्ट्रेशन, तो ये जो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन दिख रहा है इसी पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक विंडो खुल जाएगी और जिसमें आपसे कहेगा, देखिए यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, कह रहा है कि डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन। यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, इसको आप डाउनलोड करिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पे ये चीज़ देखने के लिए मिल जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसका पूरा जो इंस्ट्रक्शंस होंगे, जो कुछ भी आपका यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है वो आपको सब कुछ दी जाएगी, जिसे आप मैनुअली जाकर के पढ़ सकते हो, सही तरीके से इसको जांच परख सकते हो। आ, इसके लिए देखिए जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें भी सब चीज़ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन में दे रहा हूँ, तो इसको आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिएगा। मैं यहाँ पे सब कुछ इसका अध्ययन कर कर ही इस चीज़ को आपको बता रहा हूँ, आपको कोई भी गलती नहीं होने दूंगा। तो आप भी आप चाहें तो मैनुअली आप पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए तो यहाँ पे जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो आपको दे दिए गए हैं। यहाँ पे जो आप देख सकते हो नीचे की साइड पे जाओगे तो यहाँ पे फीस के बारे में यहाँ पे इन्होंने बता दिया कि हम कितनी आपकी फ़ीस लेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आप एक पेपर के लिए अप्लाई करने जा रहे हो तो आपका यहाँ पे एक हज़ार रुपये फीस लगेगा। और अगर आप यहाँ पे एस सी एस टी या डिफरेंट एबल्ड पर्सन हो, यानी पी एच कैटेगरी से आ रहे हो, दिव्यांग कैटेगरी के हो, तो आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपये देने होंगे। और अगर दोनों पेपर करना चाह रहे हो तो आपको यहाँ पे छः सौ रुपये देने होंगे। और अगर आप ओबीसी से हो, जनरल से हो, तो आपको यहाँ पे दोनों पेपर के लिए बारह सौ रुपये देने पड़ेंगे और एक पेपर के लिए हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। तो इसमें केवल आपका दो सौ रुपये का अंतर है। तो अगर आप एक फॉर्म अप्लाई करने के लिए सोच रहे हो तो आप दोनों फॉर्म अप्लाई करिएगा, ताकि आपको कोई भी यहाँ पे जब आप जाओगे हो ही पैसे खर्च ही करोगे तो वहाँ पे जाकर पेपर भी दे आना, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो आप ये fees credit card, debit card किसी से भी पेमेंट कर सकते हो। इसमें फ़ोटो का यहाँ पे साइज दिया गया है कि आपको फ़ोटो का साइज क्या रहना चाहिए आपका।
तो यहाँ पे फ़ोटो के रिगार्डिंग, यहाँ पे फ़ोटो साइन के रिगार्डिंग यहाँ पे दिया गया है कि यहाँ पे जो जेपीजी फॉर्मेट में आपका होना चाहिए, 10 से 100 केबी के बीच में आपका जो फ़ोटो होना चाहिए, और यहाँ पे जैसे तो 3 से 30 केबी के बीच में आपके यहाँ पे साइन होने चाहिए। इमेज आपका डायमेंशंस आप यहाँ पे देख सकते हो क्या डायमेंशंस रहनी चाहिए, यहाँ पे सिग्नेचर की डायमेंशंस देख सकते हो, तो ये आपका ऑटोमेटिकली ले लेता है, तो आपको कोई भी दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको जो चेक बॉक्स दिख रहा है, इस चेक बॉक्स में आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देना है कि आपने ये सब चीज़ें ऊपर पढ़ ली हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है I have downloaded information bulletin, ये इन्फॉर्मेशन जो बुलेटिन दिया गया था उसको मैंने डाउनलोड कर लिया है। Read and understood the instruction therein as as well as those mentioned above the filling of the online application accordingly. तो यहाँ पर जो भी आपकी ऊपर आपने इंस्ट्रक्शंस दिए थे, जो आपको बुलेटिन आपने दिया था, उसमें सब चीज़ों को मैं पढ़ चुका हूँ। पढ़ने के बाद ही मैं इस चीज़ को फॉर्म को अप्लाई कर रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है क्लिक here to proceed. तो यहाँ पे प्रोसीड करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर देंगे, यानी इसी पे आप क्लिक करोगे। जैसे ही आप क्लिक, क्लिक करोगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन का पेज है वो आपको यहाँ पे खुल के दिख जाएगा। देखिए तो किस तरीके से भरना है, तो पहले आपको यहाँ पे अपना नाम भरना है, ठीक है। यहाँ पे अपने पिताजी का नाम भर दीजिए। तो आपको जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका यहाँ पे ये जो आपका कीबोर्ड खुल जाएगा और आप यहाँ पे सीधा क्लिक कर सकते हैं। इसी के साथ आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है अगला, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि मदर नेम आपका क्या है, तो इसमें मदर नेम लिख दीजिएगा। यहाँ पे आपका डीओबी आपको सिलेक्ट करने के लिए कह रहा है, तो आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से डीओबी के यहाँ पे खुल जाएंगे। तो आप जो भी आपका डेट ऑफ डेट हो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। मंथ के लिए तो मंथ यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा, कौन सा आपका मंथ है। इसी प्रकार से आपको यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करना है तो आप यहाँ पे ईयर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी ईयर आप सेलेक्ट करना चाह रहे हो उस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे मान लो कि मैं यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे मैं 2001 कर रहा हूँ, तो इस तरीके से इस, इस तरीके से आप कर देना, ठीक है। तो आप कोई भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। इसी प्रकार से अगर आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे कह रहा है कि आपको जेंडर करना है। तो जेंडर में आप देख सकते हो यहाँ पे मेल कैटेगरी दिया है, यहाँ पे फीमेल दिया है और ट्रांसजेंडर दिया है। तो आप क्या हो, मेल हो, फीमेल हो, ट्रांसजेंडर हो, जो भी हो उस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे मान लो मैं मेल हूँ तो मेल पे मैं क्लिक कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है, मेल पे क्लिक कर दूंगा तो ये मेल फिलअप हो जाएगा। इसी प्रकार से आप अगर आगे बढ़ेंगे तो लिखा हुआ है आइडेंटिटी टाइप, यानी जो आपका पहचान होती है उसके लिए क्या टाइप आप यहाँ पे सिलेक्ट करना चाह रहे हो। तो ये आइडेंटिटी टाइप है नीचे वाला, इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से ऑप्शंस खुलेंगे। पहला आपका वोटर आईडी का है, दूसरा आपका पासपोर्ट, पासपोर्ट का है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपका बैंक पासबुक है विद फोटोग्राफ, जिसपे फोटोग्राफ भी होता है, पासबुक पे आपका फोटोग्राफ होता ही है। या आप यहाँ पे राशन कार्ड यूज कर सकते हैं जिसमें आपका फोटोग्राफ होते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है any other valid government identity with photograph. तो यहाँ पर जो आपका कोई भी यहाँ पे जैसे मान लीजिए आधार कार्ड हो गया, आपका जो यहाँ पे ऊपर से नहीं मांगा गया वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, अदर कोई वैलिड आपका है तो इस पर अगर आप आधार कार्ड भरना चाह रहे हो तो आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो आधार कार्ड आपका यहाँ पे जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आधार कार्ड का आपको नंबर मांगेगा नीचे, तो उसको आप भर देना। और यहाँ पे देखिए ड्राइविंग लाइसेंस लास्ट वाला है, तो ड्राइविंग लाइसेंस भरना चाह रहे हो तो ड्राइविंग लाइसेंस वाला कर दीजिए। जैसे मैं मान लो मैं आधार कार्ड भरने वाला हूँ तो इस पर मैं क्लिक कर दूंगा एनी अदर आइडेंटिटी, ठीक है। तो अब जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे एक बॉक्स खुल जाएगा, देख सकते हो आप यहाँ पे लिखा हुआ enter valid government identity number, तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर भर देना है, ठीक है। तो आधार नंबर भर दीजिएगा। अब यहाँ पे चले आएंगे तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्या आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स। तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको क्या भरना है। देखिए प्रीमिसेस नंबर नंबर ऑब्लिक में नेम, तो यहाँ पर जो आप यहाँ देख सकते हो जो आपका जहाँ पे आप रहते हो या मान लीजिए जो आपका निवास स्थान है वहाँ का आपको एड्रेस इसमें चाहें तो एड्रेस लिख दीजिएगा, आप पूरा आपका एड्रेस लिख सकते हो, या आप यहाँ पे जहाँ पे आप निवास स्थान है आपका प्रीमिसेस है वहाँ पे आप उस चीज़ को यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसी के साथ साथ आप यहाँ पे अपना जो भी एड्रेस है, आपका लोकेलिटी क्या है, कंट्री आपको सेलेक्ट करनी है तो कंट्री में आप इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे इंडिया मांगेगा, नीचे जाएंगे तो ये इंडिया है, आपका इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से आपके यहाँ पे मांगेगा। फिर यहाँ पे आपका मांगेगा कि स्टेट क्या है, स्टेट सेलेक्ट करेंगे, फिर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपना पिन कोड डाल दीजिएगा, ठीक है। पिन कोड जो आपका होता है वो आप यहाँ पे पिन कोड भरेंगे और यहाँ पर आप वही ईमेल आईडी को यहाँ पे डालिएगा जो आपकी वर्किंग में हो, जिसे आप रेगुलर यूज कर रहे हो। टेम्परेरी ईमेल का यूज मत करिएगा, परमानेंट ईमेल का यूज करिएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए आपका ओटीपी जाएगा, फिर बाद में भी आपको इससे काम पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप पहले डालेंगे ईमेल और ईमेल के बाद यहाँ पर आप कंफर्म ईमेल, तो वही ईमेल आप रीटाइप कर दीजिएगा नीचे। इसी प्रकार से मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपका वर्किंग में है, जिसे आप लॉन्ग समय से चला रहे हो और आगे भी चलाओगे। ऐसा नहीं है कोई टेम्परेरी मोबाइल नंबर डाल दिया और फिर दो चार दिन बाद वो खो जा रहा है, तो वो चीज़ सही नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर कंफर्म मोबाइल नंबर, तो कंफर्म मोबाइल नंबर यानी यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, वो नंबर डाल दीजिएगा। यहाँ पे आप दूसरा अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हो, चाहो तो यहाँ पे आप दूसरा कॉन्टैक्ट नंबर अपना दे सकते हो, नहीं देना चाहो तो नहीं दे सकते हो, क्योंकि ये ये आपका ऑप्शनल है। आप देख सकते हो ये कैसा है, ऑप्शनल है। अब यहाँ पे देख देखिए कहा हुआ है सेम एज प्रेजेंट एड्रेस, तो आपने जो ऊपर एड्रेस फिलअप किया हुआ है वही एड्रेस आपका सेम है। अगर आपका सेम है तो इसमें आप चेक बॉक्स में क्लिक कर दीजिएगा। आप जैसे ही इसमें चेक बॉक्स में क्लिक कर देंगे तो ये गायब हो जाएगा अपने आप ही। क्यों गायब हो जाएगा? क्योंकि ऑटोमेटिकली वो चीज़ यहाँ से ले लेगा। तो अभी मैंने डाला नहीं हुआ है इसलिए ले नहीं रहा है, तो जैसे मैं डालूंगा तो ये ले लेगा। और अगर आपका अलग अलग है तो उस पर क्लिक ना करके इसमें आप भर दीजिएगा, ठीक है। इसी प्रकार से अगर आप आगे जाएंगे तो आपसे कह रहा है कि अब आपको यहाँ पे पासवर्ड चूज करना है। तो पासवर्ड चूज करना, पासवर्ड किस तरीके से बनाना है, जैसे देखिए मान लीजिए एक कैपिटल लेटर बना दो, ठीक है, फिर लिख दो ए बी सी, ऐसा लिखना नहीं है। मतलब इस तरीके से आप जो भी अपने नाम का कैपिटल लेटर हो या जो भी आप अपना पासवर्ड बनाना चाहते हो, इस तरीके से वन टू थ्री इस तरीके से बना दो और इस तरीके से आप एट द रेट या कोई भी एक सिंबल बना दो, एट द रेट बना दो, यहाँ पे हैज बना दो, स्टार बना दो, जो भी आप चाहो सो बना देना। आपका इस तरीके से एक पासवर्ड होना चाहिए, ये चीज़ सब कंटेन करनी चाहिए, यानी ये चीज़ आपकी होनी चाहिए पासवर्ड के अंदर, तभी आपका पासवर्ड लेने वाला है, अन्यथा आपका पासवर्ड ये नहीं लेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे तो देखिए लिखा हुआ है क्वेश्चन, सिक्योरिटी क्वेश्चन। तो सिक्योरिटी क्वेश्चन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको दे देगा। देखिए लिखा हुआ है which is the website you rarely visit, ऐसी कौन सी वेबसाइट है जिसे आप रेयरली विजिट करते हो, उसको देखते हो। What is the name of your first school, school का फर्स्ट नेम मतलब कौन सा ऐसा स्कूल, पहला कौन सा आपका स्कूल था उसका नाम देना चाह रहे हो। या आप what is your neighbour's pet name, या आप अपने जो पड़ोसी है उसके पेट जो आप पालतू जानवर है उसका नाम देना चाह रहे हो। या what is registration number of your vehicle, यानी जो आपका uh, कोई वाहन है जिसका आपने रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है, जैसे मान लीजिए आपकी बाइक हो गई, आपकी कार हो गई, कुछ भी है तो उसका आप देना चाह रहे हो। या आप व्हाट लिखा हुआ है which is your favourite book, या आपकी कौन सी फेवरेट बुक है, जो भी आप चाहें एक इसमें क्वेश्चन चूज कर लीजिएगा। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ चूज कर लेता हूँ which is your favourite book, तो फेवरेट बुक पे मैं क्लिक कर दूंगा। इसके बाद यहाँ पे आंसर हमको टाइप करना होगा, मैन्युअली टाइप करना होगा। जैसे मान लीजिए कि मैं लिख दूँ यहाँ पे रामायण, ठीक है, रामायण, ठीक है, इसे मैंने लिख दिया रामायण, ठीक है, तो रामायण लिख दिया। इस तरीके से आप अपने क्वेश्चन को याद रखिएगा और अपने इस उत्तर को याद रखिएगा। ये हमारे कब काम में आते हैं, जब हम कभी पासवर्ड भूल जाते हैं, जब हम कभी इसका रजिस्ट्रेशन नंबर भूल जाते हैं, तब ये चीज़ें हमारे काम में आती हैं, ठीक है। तो ये भी इसलिए आपको इन चीज़ों को ध्यान रखना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो आपको कैप्चर कोड दिख रहा है, इस कैप्चर कोड को इसमें फिलअप कर देना है, ठीक है। आप जैसे ही इस कैप्चर कोड को फिलअप करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करना है। आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका ये सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आपका क्या विंडो खुलेगा, किस तरीके का होगा, तो मैं इसको पहले फिलअप करता हूँ, उसके बाद मैं आपको इस चीज़ को दिखाता हूँ। ओके, तो आप अभी मैं इस वीडियो को पॉज कर देता हूँ, तब तक इस चीज़ को फिलअप कर फिलअप कर दूँ, उसके बाद आपको आगे बढ़ा के दिखाऊंगा। ओके, तो देखिए साथियों, आप देख सकते हो मैंने अपना पूरा डिटेल भर लिया है। इसके बाद मुझे क्या करना है, इस पर सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं सबमिट पर आप क्लिक कर रहा हूँ और क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ किस तरीके का पेज खुलेगा वो मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए साथियों, सबमिट करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको दिखाएगा, जिसमें आपसे ये कहेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे, please review the following information carefully, if you would like to change any information entered you may do may do so by pressing edit registration form.
button और press submit and send the notification, मतलब ओटीपी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर हमको कुछ चीज़ गलत भर गई तो हम एडिट कर सकते हैं, और अगर हमारी सब चीज़ सही है तो हम क्या करेंगे, सबमिट एंड सेंड ओटीपी, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। तो मैं इसे जैसे ही इसको यहाँ पे क्रॉस करता हूँ, जैसे मान लो कि मैं इसे क्रॉस कर दूँ, यहाँ पे क्रॉस करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको पेज ये आपका ओपन हुआ है, जिसमें आप यहाँ पे डिक्लेरेशन में देख सकते हो कि लिखा हुआ है hereby declare that the filling of this online application, यानी जो आपने ऊपर भरा हुआ है वो आपका सब कुछ सही है या नहीं सही है, इस तरीके से आपके आ, कह रहा है। आप यहाँ पे इसे पढ़ सकते हो। और यहाँ पे अगर सब चीज़ सही है तो आपको यहाँ पे एग्री पे क्लिक करना होगा। अगर आप कुछ एडिट करना चाह रहे हो, आप चाह रहे हो हम इसमें कुछ चेंज करना चाह रहे हैं, हमने जो ऊपर इन्फॉर्मेशन भरी है वो हमारी गलत भर गई है, तो आपको क्या करना है, इस पर एडिट वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपने सोचा कि हमारा सब कुछ सही भरा है तो आप यहाँ पे टिक करिएगा, और टिक करने के बाद आप सेंड एंड देखिए सबमिट एंड सेंड ओटीपी, तब आप सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो आप इसे ऊपर देखेंगे जाके तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पे ये चीज़ ऊपर दी गई है, आपका नेम दिया गया है, पिताजी का नाम दिया गया है, मदर नेम दिया गया है, डेट ऑफ बर्थ आपकी हो गई, जेंडर हो गया, एड्रेस हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गया, जो आपने ऊपर दिया हुआ है। तो देखिए लिखा हुआ है particular checklist to be verified, ये आपकी वेरीफाई कराई जाएगी। और इसमें देख सकते हो यहाँ पे ये सभी चीज़ आपका कहा है, इन सब में आपको टिक लगाना है। Kindly verify all the particulars listed below carefully and ensure you may fill correct information number, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है number change will be permitted once registration is submitted और at any later stage of the examination. तो यानी अगर आप यहाँ पे भर देते हो इन सबको टिक करके आप आगे जा रहे हो तो आपका यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है change will be permitted once, एक बार ही आपको चेंज करने का यहाँ पे मौका दिया जा रहा है, यानी आप एडिट कर सकते हो। इसके बाद आप जब सबमिट कर दोगे तो आपको यहाँ पे चेंज नहीं देखने के लिए मिलेगा, आप चेंज नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो इन सब पे आपको टिक करना है। जैसे आप ऊपर जाएंगे तो आपके ऊपर इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, यही चीज़ें सब। ठीक है, तो ये चीज़ें सब आपके ऊपर लिखी हुई हैं। आज जो आपने क्वेश्चन दिया है, जो भी आपने जो भी लिखा है वो आपकी सब कुछ ऊपर लिखा हुआ है। तो आप इनमें क्या कर देंगे, इन चेक बॉक्स में अगर आपकी सब चीज़ सही है तो आप चेक बॉक्स में इस तरीके से चेक आउट चेक कर देंगे। देखिए इस पर क्लिक करते रहिएगा तो ये चेक होती रहेंगी। ठीक है, जैसे ये चेक होती रहेंगी, इसके बाद आप नीचे जाएंगे तो इस एग्री वाले पे भी क्लिक करेंगे। फिर देखिए कह दिया आपसे कि सबमिट एंड सेंड ओटीपी, यहाँ एडिट एंड रजिस्ट्रेशन, तो आप देख सकते हो। इसके बाद जब आप submit and submit and send OTP click करोगे तब आपको किस तरीके का दिखेगा वो मैं आपको दिखाऊंगा। ओके, देखिए साथियों एक चीज़ और आप यहाँ पे देख रहे होगे तो यहाँ पे जो जैसे मान लो आपने सिक्योरिटी क्वेश्चन मैंने यहाँ पे चूज करा which is your favourite book, इसी प्रकार से सिक्योरिटी आंसर आपको नहीं दिखाया गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चन इसलिए नहीं दिखाया गया है ताकि आप मतलब इसको आपका सिक्योर रखा गया है। ठीक है, आप देख सकते हो इसको।
तो देखिए साथियों, अब यहाँ पर हम हमने अपनी क्रॉस वेरीफाई कर लिया है, सब चीज़ हमारी सही है, इसलिए अब यहाँ पे सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे मैं क्लिक करूँगा। ये जो आपको दिख रहा है इस पर मैं क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो क्लिक करने के बाद इस, कुछ इस तरीके से पॉपअप आपको मैसेज दिखेगा, जिसमें देखिए लिखा हुआ है, ये देखिए कंफर्म, देखिए लिखा हुआ कंफर्म कर लीजिए। Do you wish to submit registration form and get OTP, क्या आप सबमिट करना चाह रहे हो इसको और ओटीपी को लेना चाह रहे हो? तो यस पे क्लिक करोगे तो ये सबमिट हो जाएगा, नो पे क्लिक करोगे तो ये वापस चला जाएगा, ठीक है। जैसे मान लो कि हमारा कुछ गड़बड़ सड़बड़ हो गया तो मैं इस पर नो पे क्लिक कर दूंगा, इसे नो पे क्लिक कर दिया तो वापस चला जाएगा ये, ठीक है। तो फिर से हम इसे क्रॉस वेरीफाई एक बार करेंगे, उसके बाद मैं करूँगा। तो सब कुछ सही है। अब मैं कर रहा हूँ इसको सबमिट पे क्लिक। सबमिट के बाद ये आपको बता ही दिया किस तरीके से करना है, तो यस पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है, यस पे क्लिक कर दूंगा। जैसे यस पे क्लिक करूँगा क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरीके से आपका चलेगा। देखिए यहाँ पर आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ये मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे दिखा दिया है और मोबाइल नंबर के साथ ही साथ यहाँ पे देखिए ओटीपी के लिए कह रहा है कि यहाँ पे जो ओटीपी आया हुआ है वो यहाँ पर डालिए और सबमिट करिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ओटीपी डाल रहा हूँ और मैं इसे सबमिट करूँगा। जो ओटीपी आया हुआ है उसको मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ, ठीक है। तो जो ओटीपी है वो है मेरा सैंतालीस उनतीस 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 के बाद है बीस, ठीक है। अब इस पर मैं क्या करूँगा, क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद आपका क्या विंडो खुलेगा उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो ये मेरा जो नंबर है वो वेरीफाई हो जाएगा। तो देखिए साथियों, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा नाम दिखा रहा है और नाम के साथ ही साथ यहाँ पे देखिए दिखा रहा है रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पे ये आपका कंप्लीटेड हो चुका है रजिस्ट्रेशन फॉर्म। और यहाँ पे जो इनकम्प्लीट क्या दिखा रहा है, तो जैसे एप्लीकेशन फॉर्म और पेमेंट फीस आपकी इनकम्प्लीट दिखा रहा है। यहाँ पे अगर आप नीचे की साइड पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, देखिए यहाँ पे कह रहा है कि यहाँ पे देखिए ये आपका वेरीफाई करिए, वेरीफाई ईमेल आईडी। तो ईमेल आईडी को पहले आपको वेरीफाई करना है, तो मैं इस पर वेरीफाई ईमेल आईडी पे क्लिक कर देता हूँ। इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आपका पेज खुलेगा, ठीक है। मैं इस पर क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हो यहाँ पे ये ईमेल आईडी खुल गई है और यहाँ पे ये ईमेल आईडी दिख रही है। और ईमेल आईडी के साथ ही साथ यहाँ पे देखिए कह रहा है कि यहाँ पे जो कोड है इसको एंटर करिएगा, ये जो कोड आपको दिख रहा है इसमें डाल दीजिएगा। तो चलिए डाल देता हूँ, इसे सबमिट कर दूंगा। यहाँ पे ये दिख रहा है सबमिट, ये सबमिट दिख रहा है, इसी सबमिट पे क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपका हो जाएगा, ठीक है, ये वेरीफाई हो जाएगा। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो तो ये वेरीफाई होने के लिए आगे प्रोसीड कर रहा है, ठीक है।
तो देखिए साथियों, किसी कारणवश अभी यहाँ पे ओटीपी नहीं आ रहा है, तो अभी मैं इस पर वेरीफाई नहीं कर पा रहा हूँ, तो मैं इसे बाद में वेरीफाई कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे देखिए जाऊँगा वापस, देखिए जैसे ही आपका ओटीपी आया इसमें डाल के आप वेरीफाई कर देना, वेरीफाई हो जाएगा। मैं इसे बाद में कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे click here to home page, तो इस पर मैं क्लिक कर दूंगा तो मैं सीधा होम पेज पर रिडायरेक्ट कर जाऊँगा। ठीक है, तो मैं जा रहा हूँ होम पेज पे, देखिए होम पेज आ गया। और होम पेज आने के बाद अब आपको यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कंप्लीट your application, तो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट पेज जो खुलेगा उसे आप अपनी स्क्रीन पे देख पाएंगे, जो विंडो नेक्स्ट आपकी खुल रही है उसमें आपको क्या क्या करना है वो मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। उसके बाद आपको अच्छे से समझा के देखिए ये आपके अब ये यहाँ पे जो पेज खुल गए हैं उनको आप देख सकते हो यहाँ पे। तो आपको पहले पर्सनल डिटेल का ऑप्शन ऑप्शंस खुलेंगे, फिर आपका apply for examination city and detail, city आप कहाँ कहाँ फॉर्म अपना वो करना चाह रहे हो, और यहाँ पे देखिए सेंटर लेना चाह रहे हो, यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग यहाँ पे इनकम्प्लीट है आपका, फिर फोटोग्राफ, फिर उसके बाद आपका सबमिट फाइनली होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जाऊँगा, यहाँ पे पर्सनल डिटेल यहाँ पे जो लिखा हुआ है इसी पे मैं क्लिक कर दूंगा। जो पर्सनल डिटेल लिखा हुआ है इसी पे मैं क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद हमको यहाँ पे पर्सनल डिटेल यहाँ पे अपनी भरनी होगी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो आप पहले से ऑलरेडी भर चुके हो वो तो आपका भर के ही आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है नेशनैलिटी, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, आपका नेशनैलिटी में इंडियन क्लिक कर लेना है आपको। फिर आप नीचे की साइड पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कैटेगरी। तो कैटेगरी में आप देख सकते हो यहाँ पे आप किस कैटेगरी से आ रहे हो, जनरल से आ रहे हो, एससी से आ रहे हो, एसटी से आ रहे हो, या आप ओबीसी से आ रहे हो। तो आप जिससे भी आ रहे हो वो क्लिक कर लेना आप। तो मैं ओबीसी से हूँ तो ओबीसी से मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या क्या कहा हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिए सही से। Are you a person with benchmark disability, ठीक है, तो आप यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं, जो आपके पीडब्ल्यू वो पीएच वाले कैंडिडेट्स होते हैं उनके लिए दोनों ऑप्शंस हैं। ठीक है, तो वो लोग जो पीएच वाले होंगे वो अपना यहाँ पे टाइप सिलेक्ट करेंगे, हाँ हैं तो जैसे मान लो कि यस है तो यस पे अगर मान लो क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे वाले में आप देखेंगे तो यहाँ पे पहले इसमें ऑप्शंस खोलेंगे, यस हैं तो आपको यहाँ पे कौन सा टाइप है आपका, ठीक है, डिसेबिलिटी का आपका कौन सा टाइप है, तो ये जो आपके टाइप्स नीचे दिए गए हैं इनमें से कोई भी आप अपना टाइप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। ये देखिए आपके सभी टाइप्स दिए गए हैं, कौन सा टाइप है तो उसमें आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो जो डिसेबिलिटी वाले पर्सन हैं वो अपना यहाँ पे टाइप कर लें, और जो नहीं है तो वो आप यहाँ पे सीधा नो करना, तो आपसे कुछ मांगेगा ही नहीं, सीधा नो नो यहाँ पे क्लिक कर लेना तो आपसे कुछ नहीं मांगने वाला है। ठीक है, और अगर आप हैं तो आपको वहाँ पे यस करना होगा। इसी के प्रकार से आगे आपसे पूछेगा कि एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, तो आप रोजगार आपके पास है या नहीं है, तो आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे इस बॉक्स में तो यहाँ पे देखिए कहा कहेगा आपसे क्या कह रहा है यहाँ पर not employed है। देखिए not employed, पहला आपका not employed है, दूसरा एम्प्लॉयड एज ए टीचर और एम्प्लॉयड अदर देन टीचर्स, ठीक है। तो अदर टीचर के अलावा आप कुछ एम्प्लॉय हैं, गवर्नमेंट हैं, ठीक है, एम्प्लॉय टीचर हैं और आप एम्प्लॉयड नहीं हैं तो आप सीधा यहाँ पे not employed पे क्लिक कर देना। Not not employed पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, ये जो आपको दिख रहा है इसको आपको इस पेज में यहाँ पे डाल देना है। मतलब ये जो कैप्चर कोड है इसमें आपको फिलअप करके फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो मैं अपनी डिटेल को यहाँ पे फिलअप करता हूँ, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट पेज के बारे में दिखाऊंगा। ओके, पड़ गया। अब यहाँ पे मैं सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो क्या विंडो यहाँ पे देखिए पहले पॉपअप दे रहा है कि आप यहाँ पे आ, मतलब श्योर हो जाइए कि आप इसको सबमिट करना चाह रहे हैं। तो मैं श्योर हूँ तो मैं इस पर येस पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं येस पे क्लिक करूँगा तो आपका जो अगला पेज होगा वो आपका खुल जाएगा, ठीक है। जो अगला पेज है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, आपका अगला पेज खुल चुका है। और ये पेज आपके लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पेज है जिसको आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो ये आप देख लीजिएगा, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अप्लाइंग फॉर, किसके लिए आप अप्लाई कर रहे हो। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपसे कहेगा कि आप पेपर फर्स्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, पेपर सेकंड के लिए अप्लाई कर रहे हो, किसके लिए आप अप्लाई कर रहे हो, इस तरीके से आपसे पूछेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेपर फर्स्ट, पेपर आपका सेकंड और यहाँ पर बोथ के लिए। तो आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हो, दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हो, एक के लिए अप्लाई कर रहे हो, या आप सेकंड पेपर के लिए अप्लाई कर रहे हो। तो आप मान लीजिए कि आप दोनों पेपर के लिए कर रहे हो, एक के लिए जो भी कर रहे हो उस पर आप क्लिक करिए। तो मैं मैं यहाँ कर रहा हूँ दोनों के लिए, दोनों पे बोथ पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है, बोथ वाले पे क्लिक कर दूंगा। तो ये देखिए मेरा बोथ वाले पे क्लिक हो गया। अब यहाँ पर मुझसे पूछेगा लैंग्वेज के बारे में, तो पहली लैंग्वेज मैं क्या लेना चाह रहा हूँ, दूसरी लैंग्वेज क्या लेना चाह रहा हूँ, इसके बारे में मुझसे बात करेगा। तो मैं इस पर पहले पे क्लिक कर दूँ, ठीक है, मैं पहले पे क्लिक कर दूँ तो जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे जो लैंग्वेज हैं वो आप देख सकते हो, यहाँ पे लगभग कितनी भाषाएं, लगभग 20 से 22 भाषाएं आपकी होंगी इसमें। तो आप गिन लीजिएगा। यहाँ पे पहली लैंग्वेज आप ऑप्ट करने जा रहे हो, जो यानी मान लीजिए जो हिंदी बेल्ट के कैंडिडेट्स हैं वो आप हिंदी यहाँ पे ऑप्ट करिएगा। तो हिंदी ऑप्ट कर लिया। तो हिंदी में क्या है आपका यहाँ जो जो फर्स्ट होता है, फर्स्ट पेपर की क्या खासियत होती है, तो इसमें देखिए एक तो आता है आपका गद्यांश, तो आपने गद्यांश के बारे में तो पढ़ा होगा, एक गद्यांश होता है और एक आपका यहाँ पे पद्यांश आएगा। क्या आएगा, पद्यांश आएगा। तो गद्यांश पद्यांश, तो इसमें गद्यांश और पद्यांश पहले पेपर में मान लोगे आप यहाँ पे पद्यांश सॉल्व कर लोगे, गद्यांश को आप यहाँ पे सॉल्व कर लोगे। और यहाँ पे जो सेकंड पेज होता है, सेकंड होता है, उसमें दोनों ही आपके क्या देखने के लिए मिलते हैं, तो दोनों ही आपके यहाँ पे जो सेकंड लैंग्वेज है उसमें दोनों ही गद्यांश देखने के लिए मिलते हैं। तो अगर आप मान लो इसमें और कोई चूज कर रहे हो तो वहाँ पे आपको दिक्कत हो सकती है सब्जेक्ट में। जैसे मान लो आप उसमें सही तरीके से, जैसे मान लो आपने उल्टा चूज कर लिया, जैसे मान लो पहले आपने यहाँ संस्कृत चूज कर लिया, जैसे पहले मान लो आपने यहाँ संस्कृत चूज कर लिया और दूसरे में आपने यानी हिंदी चूज कर लिया तो आप यहाँ पे गड़बड़ा जाओगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पहले में आपका एक तो आएगा पद्यांश और एक गद्यांश आएगा संस्कृत में, तो आप वहाँ पे सॉल्व करने में दिक्कत हो जाएगी आपकी। तो आपको हिंदी में ज़्यादा अच्छे हो आप, तो हिंदी आप चूज कर लीजिएगा। तो हिंदी में एक गद्यांश एक पद्यांश मिलेगा तो आप यहाँ पे सॉल्व कर लोगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो दूसरा आप दिख रहा है कि लैंग्वेज सेकंड, लैंग्वेज सेकंड में क्या करूँगा मैं, तो लैंग्वेज सेकंड में मैं यहाँ पे लूँगा संस्कृत। आप कुछ भी ले सकते हो, इंग्लिश भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो, मैं संस्कृत लूँगा। तो मैं यहाँ पे संस्कृत पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। संस्कृत भर दिया मैंने। अब यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, आगे पढ़ेंगे तो देखिए लिखा हुआ है मिनिमम क्वालिफिकेशन, देखिए minimum education qualification for a class one to fifth. तो वन टू फिफ्थ के लिए आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। तो मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो कुछ इस प्रकार से आपकी विंडो खुलेगी और विंडो में आप यहाँ पे जाएंगे तो इस तरीके से इसमें देखें तो इसमें लगभग छः ऑप्शंस दिए गए हैं। तो मैं पहले यहाँ पे इनको सही तरीके से आपको बता देता हूँ। देखिए पहला ऑप्शन आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least fifty percent marks passed and appearing in the final year of a two year diploma elementary education whatever name is known. तो यहाँ पे कहा गया है कि जो आपका इंटर कराया आपने, तो इंटर में आपका कितना पचास परसेंट होना चाहिए नंबर, ठीक है। और यहाँ पे जो आप डिप्लोमा कर रहे हो, यानी जो आप डीएलएड कर रहे हो, बीटीसी कर रहे हो, जेबीटी कर रहे हो, बी डीएड कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, उसमें आपका यहाँ पे आप या तो आप उसमें पास हो जाओ, ठीक है, या तो आप उसमें पास हो या फिर आप अपीयरिंग में हो, ठीक है, आप अपीयरिंग में हो। और अपीयरिंग कौन सा है यहाँ पे देखिए फाइनल ईयर, तो लिखा हुआ देखिए final year of two year diploma. तो फाइनल ईयर में आप मतलब यहाँ पे हो तो आप यहाँ पे अप्लाई करिएगा, ठीक है। तो अगर आप नहीं भी हो फिर भी करिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो जो परस्यूइंग वर्ड का यहाँ पे जो कोर्ट ने यहाँ पे जो पूरा व्याख्यान किया हुआ उसमें ये कहा गया कि अगर आज आप डीएलएड में एडमिशन लेते हो, आज शाम को आप सीटेट डाल सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखा हुआ है, परंतु आप यहाँ पे देखिए अपडेट नहीं हुआ है, तो आप यहाँ पे डाल सकते हो, आपका वैलिड रहेगा, उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो पहला ऑप्शन हुआ क्लियर। आप दूसरा ऑप्शन क्लियर करिएगा, ठीक है। तो देखिए दूसरा ऑप्शन में कहा हुआ है सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least fifty percent forty percent marks. तो यहाँ पे कहा गया है कि अगर आपके ट्वेल्थ में ट्वेल्थ में आपके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आए हुए हैं, ठीक है, और आप डिप्लोमा जो आप कर रहे हो उसके लास्ट ईयर में हो आप, whatever whatever name knows, किसी भी नाम से जाना जाता हो आपका, accordingly with the N C N C T E recognise norms and the procedure regulation. तो आप अगर 45 परसेंट आपके नंबर हैं इंटर में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, इसमें आप डाल दीजिएगा, ठीक है। तब आपको ऑप्शन नंबर दो चूज करना है। इसी प्रकार से अगर ऑप्शन नंबर तीन की बात करी जाए तो यहाँ पे आप ऑप्शन नंबर तीन देखिएगा तो लिखा हुआ है सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least fifty percent marks. तो ट्वेल्थ में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, कितने? फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। उसी के साथ साथ आप लिखा हुआ पास्ट और appearing in the final year of the fourth year Fourth year bachelor of elementary education यानी बीएलएड। तो बीएलएड में अगर आपने चार साल का करा हुआ है और इंटर में आपके पास पचास परसेंट मार्क्स हैं और इसके फाइनल ईयर में आप अप्लाई रहकर ऐसे एग्जाम को दे रहे हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो हमने बताया परस्यूइंग का मतलब क्या बताया था, आप कहीं भी हो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब नंबर चार देखिए, तो नंबर चार में क्या कहा हुआ है उसको आप समझ लीजिएगा। तो नंबर चार में ये देखिए बोल रहा है कि सीनियर सेकेंडरी और its equivalent at least fifty percent marks and twelfth में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, past appearing in the final year of the two year diploma education. तो स्पेशल जो एजुकेशन होती है उसमें टू ईयर का आपने डिप्लोमा करा हुआ है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे जो पांचवा ऑप्शन हो गया और इसके बाद आपका छठा ऑप्शन हो गया, ये आपके होते थे बीएड के लिए। तो बीएड के लिए होते तो अब बीएड वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसको आप कहाँ से जान सकते हो, इसको क्रॉस वेरीफाई कहाँ से कर सकते हो, तो इनको बताने का देखिए यहाँ पे कोई मकसद भी नहीं है, तो इसलिए मैं इनको बता भी नहीं रहा हूँ। तो यहाँ पे क्योंकि बीएड वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते प्राइमरी के लिए, तो आप इसको किस तरीके जान सकते हो, जैसे ही आप इस पर क्लिक कर रहे हो ना तो इसमें आप देखिएगा, इसमें जो देखिए इसमें तो आपको पाँच छः ऑप्शन दे रहा है, इसमें छः ऑप्शन दे रहा है, परंतु आप यहाँ पे सिलेक्ट करने जाओगे तो आपको यहाँ पे केवल चार ऑप्शन ही देगा, इसके आगे आपको कोई भी ऑप्शन नहीं देगा। कहीं भी स्क्रॉल करके देख लीजिए, ऊपर नीचे कहीं भी स्क्रॉल करके देख लीजिए, कहीं भी नहीं देगा। तो ये केवल यहाँ पे चार ऑप्शन ही दिए गए हैं, ये अपडेट हो चुकी है। तो अब यहाँ पे बीएड वाले अप्लाई नहीं कर सकते, ये आपका जीता जागता यहाँ पे प्रूव है, ठीक है। अभी भी आपको पता नहीं, अभी आप विश्वास नहीं कर रहे हो फिर आप, आपकी इच्छा है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या कर लूंगा, जितने भी यूपी से कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने डीएलएड करा हुआ है तो वो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट चूज कर लेना। तो मैं ऑप्शन नंबर फर्स्ट चूज कर देता हूँ, ठीक है, हो गया ना क्लियर। अब यहाँ पे आ गया आपका सिक्स से लेकर के एट तक वालों की बात आ गई, जो आपके जूनियर वाले कैंडिडेट्स हैं। तो यहाँ पे वो क्या यहाँ पे करेंगे, तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपके पास आठ ऑप्शन खुलेंगे। ये देख रहे हो आठ ऑप्शन, इस तरीके से उसमें भी छह ऑप्शन खुलने चाहिए पर नहीं खुले क्योंकि वहाँ पे बीएड वाले एलिजिबल नहीं रहे, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो, इसका मैं यहाँ पे थोड़ा आपको समझाना चाहूँ, देखिएगा। देखिए पहला जो आपका है ग्रेजुएशन आपने करी हो और आप यहाँ पे जो फाइनल ईयर आपका डिप्लोमा है उसके आप फाइनल ईयर में हो, तो आप यहाँ पे पहला ऑप्शन चूज करिएगा। तो जितने वाले जितने भी यूपी वाले कैंडिडेट्स हैं वो इस ऑप्शन को ही चूज करेंगे, फर्स्ट फर्स्ट, दोनों में फर्स्ट और फर्स्ट ही रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप यूपी वालों की जो यहाँ पे डीएलएड होता है वो कब होता है, ग्रेजुएशन के बाद होता है। ग्रेजुएशन आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन मंगाया है, इसलिए यहाँ पे जो यूपी वाले कैंडिडेट्स होते हैं वो जूनियर के लिए एलिजिबल होते हैं, जूनियर में अप्लाई कर सकते हैं। और अगर एनसीटी की बात करी जाए तो उनके यहाँ से जो बना हुआ है वो रूल बना हुआ कि ट्वेल्थ के बाद ही आप डीएलएड कर सकते हो, यानी वो यानी डिप्लोमा कोर्स कर सकते हो। इसी प्रकार से आप अगर आगे जाएंगे तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके हैं।
ठीक है, at least fifty percent mark graduation में या पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके हैं और आपने अगर बीएड करा हुआ है या फाइनल ईयर में हो तो आप यहाँ पे इस ऑप्शन नंबर टू को चूज कर लीजिएगा। तो जितने भी नॉर्मल बीएड कैंडिडेट्स हैं वो ऑप्शन नंबर टू को चूज करेंगे। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पे fifty percent marks option number तीन में देखेंगे, ग्रेजुएशन में fifty forty percent marks, forty five percent marks होने चाहिए और appearing in the final year bachelor of BEd according to the NCT recognise norms in the provisional regulation issued by the times to times regarding. तो आपके 45% मार्क्स है, फिर भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो आप 40% मार्क्स जिसके ग्रेजुएशन में हैं वो लोग यहाँ पे इस ऑप्शन नंबर तीन को चूज करना। ठीक है, इसी प्रकार से ऑप्शन नंबर चार देख सकते हो, तो ये आपका डीएलएड जो बीएलएड वालों के लिए है जिन्होंने चार साल का किया हुआ है, पचास परसेंट मार्क्स इनके जिनके इंटर में हैं वो कैंडिडेट्स इसको चूज करेंगे। पांचवा देख सकते हो ऑप्शन जो आपका दिया गया है वो कहा गया है सीनियर सेकेंडरी और इस equivalent at least fifty percent marks. तो पचास परसेंट मार्क्स के साथ फाइनल ईयर में अप्लाई कर रहा हूँ, फाइनल ईयर फोर्थ ईयर का यहाँ पर डिप्लोमा है, B A B S C B Ed. ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बी ए बी एड और बी एस सी बी एड, तो ये जो आपने करे हुए हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई करिएगा। नंबर छः में देख सकते हो आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं और आपने स्पेशल एजुकेशन में अगर आपने बी एड करा हुआ है तो आप ऑप्शन नंबर छः को ऑप्ट करिएगा। अब यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन नंबर सात भी आपका बीएड वाले कैंडिडेट्स के लिए ही है, जो कि आपका अगस्त 2001 के qualification to appear in the TET और सीटेट इसके रिगार्डिंग आपका है, जो आपका सिंपल यानी सिंपल नहीं है आपका बीएड, जो इनके नॉर्म्स के आधार पे आपका हो रहा है, तो वो आप इस ऑप्शन नंबर सात को चूज करेंगे। और ऑप्शन नंबर आठ देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ post graduation with 55% marks और equivalent grade pass of the appearing in the final year of three year integrated BEd MEd. तो बीएड एमएड जिन्होंने 55% पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ करा हुआ है तो वो लोग इस ऑप्शन को चूज कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी डीएलएड वाले कैंडिडेट्स हैं ऑप्शन नंबर वन चूज करना। ठीक है, तो मैं वन चूज कर देता हूँ, मतलब सॉरी मैं यूपी वालों के लिए बात कर रहा हूँ, तो ये चीज़ याद रखिएगा। इसके बाद आपसे यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है आपको कह रहा है subject offered for paper second. तो पेपर सेकंड के लिए आपको कौन सा सब्जेक्ट लेना है, तो देखिए यहाँ पे पेपर नंबर सेकंड के लिए आपसे कह रहा है कि यहाँ पे मैथमेटिक्स और साइंस और सोशल साइंस। तो जितने भी आर्ट साइड से जिन्होंने बीएससी अपना करा हुआ है, मतलब बीए करा हुआ है, जो भी अपने कोर्स हैं जो आर्ट साइड से आपके कोर्स हुए हैं ग्रेजुएशन लेवल पर, तो वो आप यहाँ पे होम साइंस ये जो सोशल साइंस है उसको चूज करेंगे। और जो बीएससी लेवल से जो साइंस साइड से कैंडिडेट्स वो लोग यहाँ पे मैथमेटिक्स एंड साइंस को चूज करेंगे। तो मैथमेटिक्स एंड साइंस को मैं चूज कर ले रहा हूँ। ठीक है, मैं चूज कर देता हूँ और चूज करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है डिप्लोमा इन देखिए in education according to the with the prescribe minimum qualification. तो ये आपका जो डीएलएड वाले कैंडिडेट्स हैं वो इसको चूज करेंगे, जो डिप्लोमाधारी कैंडिडेट्स हैं वो इसको चूज करेंगे, और जो डिग्री धारक कैंडिडेट्स हैं वो इसको चूज करेंगे, नीचे वाले को जिन्होंने बीएड करा हुआ है उनके लिए ये है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चेक बॉक्स में चेक करना है, मैंने डीएलएड करा हुआ तो डीएलएड पे क्लिक कर दूंगा, मैंने बीएड भी करा हुआ तो मैं बीएड पे भी क्लिक कर दूंगा। तो इस तरीके से अगर आपने दोनों करे हुए दोनों कर दीजिएगा, और एक करा हुआ तो एक कर दीजिएगा, दोनों करोगे तो दोनों की क्वालिफिकेशन आपसे मांगेगा, एक करोगे तो एक की क्वालिफिकेशन मांगेगा। अब यहाँ पे देखिए एक सबसे बड़ा डाउट मैं क्लियर करता चलूँ, इस चीज़ को जरूर से याद रखिएगा। जैसे मान लो आप पेपर फर्स्ट देना चाह रहे हो डीएलएड से, ठीक है, पेपर फर्स्ट आप डीएलएड से देना चाह रहे हो और पेपर सेकंड जो आपका है वो आप बीएड से देना चाह रहे हो, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। तो पेपर फर्स्ट के लिए आप डीएलएड वाला चूज कर लीजिएगा, ठीक है, और पेपर सेकंड वाले के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर अपना ऑप्शन चेंज कर लीजिएगा। जैसे मान लो ऑप्शन नंबर दो चूज करोगे, अगर आप सिंपल बीएड हो तो दूसरा चूज करोगे, तो दूसरा यहाँ पे ऑप्शन नंबर चूज करके और आप अपना यहाँ पे दोनों टिक मार लीजिएगा, इन डिग्री और डिप्लोमा दोनों में आप टिक मार लीजिएगा और उसके बाद अपना कर दीजिएगा, दोनों की डिटेल भरनी पड़ेगी आपको, ठीक है। तो ये कर लीजिएगा। तो आप समझ सकते हो इनमें जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, जैसे मान लो कि ये, ये आपका डिग्री हो गया, डिप्लोमा हो गया, दोनों पे क्लिक करोगे, दोनों पे क्लिक करने के बाद आपकी जो विंडो होगी वो आपकी एक बार रिफ्रेश होगी और ये आपसे डिटेल आगे मांगी जाएगी, ठीक है, अभी नहीं मांगी जा रही है, तो आपको आगे वाले पेज में मांगी जाएगी। अब यहाँ पे आप सेंटर कैसे चूज कर सकते हो, तो देखिए लिखा हुआ सेंटर नंबर वन, यहाँ स्टेट आपको चूज करनी है, इसके सामने आपको सेंटर चूज करना है। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे पहले कर लेता हूँ अपना यूपी को, ठीक है, मैं किसको कर लेता हूँ, यहाँ पे यूपी में डाल देता हूँ उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है, तो उत्तर प्रदेश आ गया, उत्तर प्रदेश पे क्लिक कर दूंगा। उत्तर प्रदेश पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे हमको सिटी चूज करनी है, सिटी यानी जिसमें हम सेंटर चाह रहे हैं। तो पहले मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा, फिर मैं ये अभी ये लोड ले रहा है, लोड लेने के बाद ये सिटी भी मांगेगा, तो ये लोड ले गया, देखिए अब सिटी मांग रहा है। तो सिटी आप जिस भी सिटी से, जिस भी सिटी में आप अपना सेंटर लेना चाह रहे हो तो वो आप यहाँ पे चूज कर लीजिएगा। इसी तरीके चारों में चूज करना है, इसमें स्टेट चूज करते जाइएगा और इस हिसाब से इधर आप अपनी वो चूज करते जाइएगा सिटी जिसमें आप लेना चाह रहे हो। फिर इसके बाद आपको ये कैप्चर कोड डालना है और इसे सबमिट कर देना है, ठीक है। सबमिट करने के बाद आपका ये आगे प्रोसीड हो जाएगा। तो ये करके मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद आगे आपको ले चलूंगा, ओके। तो देखिए साथियों, इस तरीके से आप अपनी डिटेल भर लेना, आप जो भी सेंटर भरो वो अपने सेंटर चूज कर लेना। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको ये जो कैप्चर कोड दिख रहा है इसमें आप डाल देंगे। ऐसे ही आपके लिए भी नया कैप्चर कोड आएगा, उसको आप इसमें से डाल दीजिएगा देखकर। इसके बाद आपको यहाँ नीचे दिख रहा होगा सेव एंड नेक्स्ट, ये जो सेव एंड नेक्स्ट दिख रहा है इस पर ही आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पॉपअप मैसेज आएगा जिसमें लिखा होगा Are you sure you want to submit this session, ये क्या आप श्योर हो इसको सबमिट करना चाह रहे हो आप, तो आपको यस करना है। अगर नहीं करना चाह रहे हो तो आपको नो करना है। तो मुझे क्या करना है, मुझे यस करना है क्योंकि मैं इसे सबमिट करना चाह रहा हूँ, तो मैं इसे यस कर देता हूँ। ठीक है, तो जैसे ही मैं इसे यस करूँगा तो अगली जो विंडो होगी वो आपके सामने खुल जाएगी, जिसमें आप देख पाएंगे जो आपसे डिटेल मांगी जाएगी वो किसकी मांगी जा रही है, ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो अभी ये साइट खुल रही है, अभी ये आगे प्रोसीड कर रहा है ये, तो देखिए ये खुलने वाली है। तो इस तरीके से इसका जो प्रीवियस है इसको आप भर सकते हो आसानी से। जितने भी स्टेप्स आपको बताए गए हैं तो आप समझ सकते हो, इनको भरने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। हर एक चीज़ को मैंने अच्छे से डिस्कस किया है। अभी भी आपका कोई डाउट होगा तो आप ज़रूर से बताइएगा। देखिए अब जो मैंने यहाँ पे अपना डिप्लोमा कोर्स यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ था, आप देख सकते हो, जिसे मैंने डिप्लोमा कोर्स सिलेक्ट किया हुआ था उसी के रिगार्डिंग अब हमसे यहाँ पे डिटेल मांगी जा रही है। अगर मैं डिग्री डिप्लोमा दोनों करता तो मेरा दोनों मांगता, डिग्री भी मांगता डिप्लोमा भी मांगता, परंतु मैंने यहाँ केवल डिप्लोमा सेलेक्ट किया हुआ है क्योंकि मैं डिप्लोमा यानी जो डीएलएड है उसी से मैं देने जा रहा हूँ यहाँ पे, तो क्योंकि मेरे मैं बीएड से इसे नहीं दे रहा हूँ तो इसलिए मैं यहाँ कर रहा हूँ। तो देखिए आपको ज़रूरी नहीं है डिग्री भरने का, आप सीधा अपना डिप्लोमा भरिए क्योंकि आप दोनों में एलिजिबल होते हो। जो कि यूपी वाले कैंडिडेट्स होते हैं वो दोनों में एलिजिबल होते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि पास स्टेटस आप बताइए, आप पास हो या अपीयरिंग में हो। तो अगर आपने पास कर लिया है, आपके फाइनल ईयर के मार्क्स आ गए हैं, मार्कशीट आपके पास आ गई है, तो आप इसमें पास वाला सेलेक्ट करिएगा, नहीं तो आपको यहाँ पे अपीयरिंग करना है। तो मैं अपीयरिंग में हूँ तो मैं अपीयरिंग पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, मैंने अपीयरिंग पे क्लिक कर दिया, ये अपीयरिंग वाला सेक्शन ले गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो दूसरे जो आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा, लिखा हुआ पासिंग ईयर ऑब्लिक अपीयरिंग। तो आपका पासिंग ईयर क्या है, अपीयरिंग ईयर क्या है, तो आपको इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखने के लिए ईयर्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो आपको ईयर्स दिए जा रहे हैं उसमें आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको 2022 हो गया, 2023 हो गया, जो अपीयरिंग वाले कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पे ईयर दिए जा रहे हैं, और जो पास कर चुके हैं ऑलरेडी तो उनका ईयर यहाँ पे आपको देने के लिए मिल ही जाएगा। तो मैं यहाँ पर 2023 को सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मैं पासिंग ईयर में हूँ। तो जितने भी जैसे मान लीजिए डीएलएड जो सेशन है 2022 वालों का जो सेशन है उनका हो गया, यहाँ पे अगर वो अपीयरिंग डालना चाह रहे हैं अपीयरिंग में तो वो 2023 को सिलेक्ट करिएगा। और जो 2021 सेशन वाले कैंडिडेट्स हैं जिनका फोर्थ सेमेस्टर एग्जाम होने वाला है तो वो भी 2023 को ही आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो 2023 आप दोनों लोगों के लिए है, आप इसको ही सिलेक्ट कर लीजिएगा। 2023 को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद ये हमसे कह रहा है कि कोर्स स्ट्रीम नेम, तो कोर्स स्ट्रीम नेम ये पूछ रहा है।
तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपसे देगा, यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे एजुकेशन एजुकेशन एलिमेंट्री और एजुकेशन, तो आप इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा, एक ही ऑप्शन दिखेगा आपको, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब आपको क्लिक करने के बाद आपको जो नेक्स्ट सेक्शन दिख रहा है वो आप यहाँ पे देख सकते हो क्या है, बोर्ड और आपका ऑब्लिक में यूनिवर्सिटी नेम। तो बोर्ड और यूनिवर्सिटी नेम आपको यहाँ पे इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सर्च करने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी ये लोड ले रहा है इसलिए आपका, हाँ सॉरी, अब ये लोड ले गया। देखो आप जिससे इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे पूरा खुल जाएगा। तो देखिए ये खुल गया ना। अब इसमें आप सर्च कर सकते हो डाल के, जो भी आपका बोर्ड, जिस बोर्ड से आपने करा हुआ है, जिस यूनिवर्सिटी से आपने करा हुआ है, तो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे पी एन पी डाल के देखूँगा, तो पी एन पी प्रयागराज है ये, तो यहाँ पे देख डाल के देखता हूँ। तो देखिए यहाँ पे कहीं भी पी एन पी प्रयागराज वाला नहीं दे रहा है, मना कर रहा है। तो एक हम यहाँ पे और देखेंगे, एग्जामिनेशन रेगुलेटरी अथॉरिटी करके जो आता है वो देखते हैं। एग्जाम अभी देखते हैं, इतना ही डाल दो, एग्जाम ही डाल दो, इसमें देखते मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ठीक है। तो मैंने ये डाल दिया है, अभी ये फिलअप हो रहा है, इसमें थोड़ा हैंग सा हो रहा है ये, हाँ इसे, हाँ ठीक है, एग्जाम डाल के देख लो तो यहाँ पे भी नहीं है आपका। तो यहाँ पर आप क्या करें, अब जैसे आपका ना मिले ना यूनिवर्सिटी नेम, तो आप इसमें अदर सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ओ एच लिख, ओ लिख दे रहा हूँ अदर के लिए, ओ टी एच ई आर, ठीक है, O T H E R, other लिख के मैं यहाँ पे कर देता हूँ। तो अदर जैसे ही मैं करूँगा तो इसमें एक अदर का सबसे नीचे सेक्शन मिलेगा, वो आपका यहाँ पे पॉपअप मैसेज करा देगा। तो या फिर इस तरीके से आप स्क्रॉल करते जाइएगा तो आपको नीचे की साइड में मिलेगा। इस तरीके से पूरा खींच दीजिए इसको सही से, तो देखिए जैसे ही खींच जाएगा तो आपको नीचे मिलेगा अदर का एक सेक्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, सॉरी अदर वाला सेक्शन आपने देखा नीचे था, तो मैं इसे एक बार फिर से करता हूँ क्योंकि ये यहाँ से हट चुका है, तो ओ ही डाल देता हूँ मैं, इसे ही मिल जाएगा, ओ टी एच, ठीक है। तो ओ टी एच ही डाल दे रहा हूँ, इसी से मिल जाएगा अदर वाला। नीचे जाऊँगा खिसका के तो ये देखिए अदर आ गया, तो अदर वाले पे क्लिक कर दीजिएगा। अदर वाले पे क्लिक कर दोगे, इसके बाद आपसे पूछेगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका पूरा अभी ये मांगेगा, जो यूनिवर्सिटी नेम है वो आपका अलग से एक बॉक्स खोल देगा ये यूनिवर्सिटी नेम के लिए। तो उस बॉक्स में आपको यूनिवर्सिटी का जो नाम है, जहाँ से आप कर रहे हो, जहाँ से आपका जो बोर्ड है वहाँ से आप कर रहे हो, तो वो आपको डाल देना है इसमें, ठीक, डाल देना है इस बॉक्स में examination regulatory authority Prayagraj UP. तो यहाँ पे आप इसकी स्पेलिंग चेक कर लीजिएगा। तो एग्जामिनेशन की E X A M I N A T I O N, regulatory R E G U L A T O R Y, सही से स्पेलिंग लिख लीजिएगा। Authority A U T H O R I T Y Prayagraj, तो P R A Y A G R A J Prayagraj UP, इस तरीके से डाल दीजिएगा, यही आपका इसमें नाम पड़ने वाला है, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, तो यहाँ पे देखिए आपका जो रिजल्ट वाला सेक्शन था ये आपका नहीं लेगा अब, क्योंकि आप अपीयरिंग में हो इसलिए ये नहीं लेगा। यहाँ पे आप सीधा आपसे पिन कोड पूछेगा, तो ये आपका इंस्टीट्यूट पिन कोड, तो इंस्टीट्यूट पिन कोड क्या है, जहाँ पे आपका कॉलेज बना हुआ है वहाँ का जो इंस्टीट्यूट पिन कोड है उस क्षेत्र का, वो आपको डालना होगा। तो इसे आप अपने स्कूल के प्रिंसिपल से पूछ लीजिएगा, तब यहाँ पे आप फिलअप करिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो मैं यहाँ पे जो है वो मैं यहाँ पे एक डाल दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप भी अपने यहाँ का जो क्षेत्र का है उसे आप डाल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, आप अपने स्कूल में इसको टैगल कर लीजिएगा, जो आपका स्कूल किस क्षेत्र में बना हुआ है उसी हिसाब से आपको डालना है। तो ये बिल्कुल भी मैं डाल देना जो मैं डाल रहा हूँ, ये आपका हो गया। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे कहेगा आप श्योर हैं इस चीज़ को आप भर रहे हैं, इसके लिए आप श्योर हैं, तो मैं श्योर हूँ, तो इस पर क्लिक कर दूंगा येस पे, ठीक है। जैसे ही मैं येस पे क्लिक करूँगा उसके बाद आपका ये पूरा यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। यहाँ से आप फ़ोटो और साइन की बात करेगा तो फ़ोटो और साइन और हमको लगाने हैं। इसके बाद ये क्लियर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो तो देखिए साथियों, ये आपका कंप्लीट हो चुका है। इतने सेक्शंस आपके कंप्लीट हो चुके हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो। पहला जो सेक्शन था उसमें आप जैसे तो कॉन्टैक्ट डिटेल, ये भी आपका कंप्लीट हो चुका है। इसी के साथ साथ आप दूसरा देखेंगे तो पर्सनल डिटेल, ये भी आपका कंप्लीट हो चुका है। इसी के साथ आप तीसरा देखेंगे तो लिखा हुआ है applying for the examination city, ये आपके कंप्लीट कर चुके हैं हम दोनों स्टेप्स। यहाँ पे आप तीसरा जो अगला इससे प्रीवियस स्टेप कंप्लीट किया वो क्वालिफिकेशन डिटेल को लेकर करा था, तो वो भी आपका हो चुका है। अब यहाँ पे जो इनकम्प्लीट दिखा रहा है वो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे दे रहा है अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर, ये वाला इनकम्प्लीट दिखा रहा है। इसके बाद सबमिशन ऑफ मतलब पूरा आपको सबमिट करने के लिए ये कह रहा है। तो आपको अब यहाँ पे फ़ोटो और साइन का इसमें हम क्लियर कर लेते हैं इनका, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, देखिए लिखा हुआ है अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर, तो इस पर जैसे ही क्लिक करता हूँ तो इसकी जो नेक्स्ट विंडो है वो आपकी खुल जाएगी। और यहाँ पर आप देखेंगे इस विंडो में आपका क्या-क्या मांग रहा है, ठीक है। तो ये अभी ओपन हो रही है, देखिए ओपन हो गई है। और ओपन होने के बाद आप अगर नीचे की साइड पे जाएंगे तो इन्होंने कहा हुआ है कि यहाँ पे आप फ़ोटो को चूज करिएगा। जो फ़ोटो आपका यहाँ पे दे रहे हैं कि ये 10 के बी से सौ दो सौ के बी के बीच में होना चाहिए। ये आपको फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर आपका 4 के बी से आपका 30 के बी के बीच में होना चाहिए। तो इस तरीके का फ़ोटो अपलोड करेंगे हम इसमें। तो चलिए हम फ़ोटो अपलोड करते हैं।
तो उसके लिए देखिए क्या करना पड़ेगा आपको फ़ोटो के लिए। आपको यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है चूज फाइल, तो यहाँ से आप चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से पेज खुलेगा और यहाँ पर आप यहाँ पे जो आपका फाइल दिख रहा है इस फाइल वाले पे क्लिक करिएगा और जैसे ही फाइल वाले पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपका कुछ इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पे आप जो ऊपर की साइड पे आपको दिख रहा होगा इस तरीके से आपको यहाँ पे देखिए गैलरी दिख रही है मेरी, तो इस गैलरी पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। अगर आपको ऐसे ना दिखे तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको ऊपर की साइड पे थ्री लाइंस ये लेटी हुई दिख रही हैं, इस पर आप क्लिक करोगे और क्लिक करने के बाद आप सीधा नीचे की साइड पे जाओगे तो आपको यहाँ पे गैलरी देखने के लिए मिलेगी। देखिए ये गैलरी है, ये गैलरी लिखी है, तो आप इसी पे क्लिक कर दीजिएगा। आप जैसे इस पर क्लिक कर दोगे तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आपकी गैलरी खुल जाएगी और गैलरी में आप अपना फ़ोटो यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो फ़ोटो है उसे मैं सर्च कर लेता हूँ अपना गैलरी में जा कर के, तो आप भी इसी तरीके से सर्च कर लेना। इस तरीके से इसे जूम करना है, जूम इन, ठीक है, जूम इन करना है इसे, जूम इन, ठीक है, सॉरी जूम इन नहीं, जूम आउट करना है, ठीक है। तो ये आपका हो गया पूरा फोटो, दिख रहा है, इस तरीके से आपका ये चला जाएगा। और इसे थोड़ा ऊपर करके देखेंगे तो आपको क्लियर सा दिखाई देगा। इस तरीके से आप यहाँ पे कर देंगे अपलोड, ठीक है, अपलोड ओरिजिनल, नहीं अपलोड डन पे कर दो, ये क्रॉप करके आपका डन करेगा। देखिए ये कर दिया ना इसने, ये अपलोड कर दिया, ठीक है। आप इसे देख सकते हो, ये आपका फ़ोटो अपलोड हो चुका है, ये आपका फ़ोटो अपलोड हो चुका है, देखिए अपलोड कर दिया गया है। यहाँ आप अपलोड पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सक्सेसफुली अपलोड करने के लिए बता देगा कि सक्सेसफुली अपलोड इसे हम कर चुके हैं, ठीक है। तो अब ये अपलोड कर रहा है, देखिए लिखा हुआ है, आप देख सकते हो इमेज फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली, ठीक है। अब आप यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना, तो मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप ओके ओके पे क्लिक करेंगे तो ये अपलोड हो गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे click here to view documents, तो यहाँ पे आप जाकर के इसको क्लिक here करके देख सकते हैं इसको। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोटो दिखा देगा ये। जैसे ही मैं यहाँ पे देखिए क्लिक कर दिया तो क्लिक करने के बाद ये आपका फ़ोटो दिखा देगा। तो देखिए अभी ये आपका फ़ोटो दिखाएगा। जैसे ही आप click here to view your photo यानी और डॉक्यूमेंट्स, तो यहाँ पे आपका शो करा देगा ये। तो देखिए साथियों, अब आपको साइन अपलोड करने हैं। इसी तरीके सेम प्रोसेस है आपके साइन अपलोड करने के लिए भी। तो आप यहाँ पे चूज फाइल लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पे फाइल लिखा हुआ, फाइल पे क्लिक करिएगा और फाइल पे क्लिक करने के बाद आप सीधा यहाँ पे ये जो आपका खुलेगा पेज, इसमें आप देखेंगे, देखिए गैलरी वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे पहले दिख जाएगा, नहीं दिख जाए तो मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है। तो यहाँ पर मेरी ये जो साइन है इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। तो इस पर मैं क्लिक कर दूंगा तो इसके बाद इस तरीके से आएगा। तो आप इसको क्या कर लीजिए, जूम आउट कर दीजिए इसको। तो जूम आउट कर देंगे इसे तो इस तरीके से ये आपका इसमें फिलअप हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपको इस पर सेट कर लेना है। जैसे सेट कर लोगे, सेट करने के बाद आप सीधा नीचे जाइए और नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे डन कर देना है। ठीक है, डन कर दोगे, डन करने के बाद आप यहाँ पे अपलोड कर दीजिए, अपलोड पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप अपलोड पे क्लिक कर दोगे तो ये सक्सेसफुली आपके अपलोड हो जाएंगे। ये आपके साइन हो गए, जो देखिए लिखा हुआ है इमेज सक्सेसफुली अपलोडेड हो गया है। तो इस पर आप ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। आप जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे तो दोनों चीज़ आपकी अपलोड हो चुकी हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे आपका फ़ोटो भी आपका अपलोड हो चुका है, आपके यहाँ साइन भी अपलोड हो चुके हैं। तो अब आपको क्या करना है, नीचे ये जो सिक्योरिटी पिन आपको दिख रहा है इसको आपको इसमें ऊपर डाल देना है इस सर्च बॉक्स में। आप जैसे ही इसमें डालेंगे तो ये इसके बाद आपको सबमिट करना है। तो नाइन टू, ठीक है, नाइन टू, फिर आपका एफ है कैपिटल, कैपिटल एफ जीरो जीरो के बाद फिर आपका नाइन नाइन, तो नाइन नाइन, ठीक है, नाइन और नाइन लिखना है, नाइन, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे कह रहा है कि आप यहाँ पे आ, करना चाह रहे हो इसको सबमिट, तो हाँ करना चाह रहे हैं, ये इस पर क्लिक कर दो और क्लिक करने के बाद आपका ये सक्सेसफुली सबमिटेड हो जाएगा। अब इसके बाद ये जैसे ही ये आपका सक्सेसफुली सबमिटेड होता है तो ये देखिए अभी आपका पूरा सबमिट हो जाएगा। तो इसके बाद जो आपका नेक्स्ट पेज आएगा वो आपका पूरा आ जाएगा कंफर्मेशन का पेज। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि फाइनल सबमिट करने से पहले आपको क्या करना है, अपने पूरे इसको देख लेना, सही से चेक कर लेना है। ठीक है, तो मैं इसे इसे काट देता हूँ, इस पर क्रॉस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे पूरा आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी आपकी डिटेल आ चुकी है। तो आप यहाँ पे कैंडिडेट का नाम देख सकते हो, डीओबी देख सकते हो, मेल, पिता का नाम, ठीक है, मदर का नाम, कैटेगरी देख सकते हो। इस तरीके से आपको सब कुछ देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे नेशनैलिटी देख सकते हो। यहाँ पे आप देखेंगे तो इसने पेपर फर्स्ट में क्या लिया हुआ है, हिंदी, सेकंड में संस्कृत। इस तरीके से आप यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या ली है पहले पेपर के लिए, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपका डीएलएड से भरा हुआ है, दूसरा भी आपका डीएलएड से है, ग्रेजुएशन के बेस पे हुआ है ये। और यहाँ पे मैथ और साइंस सेकंड सब्जेक्ट आपका मैथ और साइंस इसमें दिया गया है। इस तरीके जो भी आपने भरा है वो सब कुछ यहाँ पे दिखा देगा, आपके सेंटर्स दिखा देगा। तो आपने उत्तर प्रदेश, जैसे मैंने उत्तर प्रदेश में ये सेंटर्स लिए हुए हैं, तो आपने कौन कौन सेंटर लिए हुए हैं सब कुछ दिखा देगा। यहाँ पे आपकी डिटेल दिखा देगा जो आपने क्या क्या भरा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे सब कुछ दिखा देगा। अपीयरिंग ईयर आपका क्या है, आपने जो ये यानी कौन से बोर्ड से करा है तो बोर्ड का नाम यहाँ दिखा देगा, इंस्टीट्यूट का पिन कोड दिखा देगा, इस तरीके से आपका पर्सनल एड्रेस दिखा देगा। तो यहाँ पे सभी आपका, ये सभी आपका पर्सनल एड्रेस इसके सामने दिखेगा आपको, मोबाइल नंबर भी आपको दिखेगा अपने में। इसी तरीके से सेम दिखाई देगा, सेम में आपका सेम एड्रेस दिया था तो सेम एड्रेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा सामने की साइड पे। इसी प्रकार से नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको फ़ोटो मिल जाएगा, साइन मिल जाएंगे, ये सभी मिल जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे चेक बॉक्स की बात करेगा कि नाम में चेक बॉक्स करिए, इसमें सभी में आपको टिक करना है क्योंकि आपने ये सब इन्फॉर्मेशन सही भरी है। ऊपर अपना मैच कर लीजिएगा और मैच करने के बाद आप जैसे ही इसको मैच कर लेते हैं तो इन पे आपको सबको टिक करना होगा आपको। तो मैं इन सबको टिक कर देता हूँ क्योंकि मैंने ये सभी मैच कर लिए हैं, तो आप भी ऊपर से मैच कर लीजिएगा। अगर आप मैच करते हैं और आपका कोई चीज़ गलत मिलती है तो आप इसे वापस जा सकते हैं इसमें, ठीक है। तो इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए डिक्लेरेशन के लिए कह रहा है तो आपको यहाँ पे डिक्लेयर करना है, तो मैं यहाँ पे डिक्लेयर कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद कहेगा फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, तो एप्लीकेशन को फाइनल आपको सबमिट करना है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो पहले मैं इसको सही तरीके से क्रॉस वेरीफाई करके मैं आपको सबमिट करके आगे दिखाता हूँ। तो देखिए साथियों, मैंने सब कुछ क्रॉस वेरीफाई कर लिया है। अब यहाँ पर हमको यहाँ पे फाइनल सबमिशन पर क्लिक कर देना है एप्लीकेशन पे। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है are you sure want to submit the application form, क्या आप एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करना चाह रहे हो, तो इस तरीके से आपसे कह रहा है, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आपका ये आगे प्रोसीड करेगा। यानी अब आपका जो लास्ट स्टेज रह गया है वो आपका फ़ीस का रह गया है। आपको फ़ीस काटनी होगी अपनी, जो आपकी फ़ीस बनती है वो आपको फ़ीस काटनी होगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा डिटेल दिखा दिया है। यहाँ पे अब पेमेंट का डिटेल रह गया है बस, ठीक है। तो पेमेंट के डिटेल में लिखा हुआ है आफ्टर पेमेंट, देखिए यहाँ पे एक ये नोटिस सही से पढ़ लीजिएगा। तो देखिए लिखा हुआ है, देखिए ये पढ़िएगा सही से, सॉरी, देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है कि after payment of fee you will not be able to edit the filled application detail and document uploaded, you are required to pay the, यानी मुझे यहाँ पे बारह सौ रुपये फीस पेमेंट करनी है क्योंकि मैंने दोनों फॉर्म भरे हुए हैं फर्स्ट और सेकंड के लिए। और यहाँ पे मेरा नीचे एप्लीकेशन नंबर आप देख पाओगे। तो यहाँ पर मुझे अब फीस काटने के लिए बस रह गया है। तो मैं यहाँ पर फीस काटने से पहले ये मुझसे कहेगा वेरीफाई करिए ईमेल आईडी को, तो ईमेल आईडी को मुझे पहले वेरीफाई करना पड़ेगा, उसके बाद हम इसको फाइनली इसमें फ़ीस सबमिट कर पाएंगे। तो आप यहाँ से अब फ़ीस सबमिट कर सकते हो, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। तो मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया, फ़ीस सबमिशन में कोई दिक्कत नहीं होती है। आप यहाँ पे सीधा क्लिक करोगे, नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड किसी से भी आपको पेमेंट कर देना है, आप आसानी से कर पाओगे, तो कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ तक मैंने आपको पूरा समझा दिया सही तरीके से, तो मैं आगे का प्रोसेस अपना कर दूंगा। तो आप यहाँ पे ज़रूर से अपना आगे का जो प्रोसेस होगा उसमें कुछ नहीं है, फ़ीस काटनी है तो वहाँ पे क्यू आर जनरेट कर लीजिएगा, वहाँ से आपका कट जाएगा फ़ीस, ठीक है। तो मैं इसे लेटर करूँगा, इसके बाद कुछ समय बाद मैं इसको सबमिट करूँगा। तो अभी आप यहाँ तक समझ सकते हो, पूरी प्रोसेस आपको समझा दी है। फ़ीस काटने की प्रोसेस आप खुद काट सकते हो, कोई भी इसमें बड़ी चीज़ नहीं होती है, ठीक है। तो ये प्रोसेस आपको समझाएगा, सब कुछ डिटेल में समझाया है। और तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा तो ज़रूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा। Okay, thank you.